Good morning everyone. Last lecture में हमने VCS Software के बारे में डिस्कस किया था कि उसको कैसे कैसे यूज़ करके आपको अपनी स्टडी, ऑनलाइन स्टडी आपको करना है। तो उससे रिगार्डिंग कुछ डाउट्स स्टूडेंट के थे जो कमेंट बॉक्स में मुझे मिले, तो उन डाउट को मैंने इस वीडियो में कलेक्ट करके वन बाय वन डिस्कस कर लिया है। तो पाँच से छः मिनट में सारा डाउट हमने डिस्कस कर लेना है। हो सकता है ये डाउट आपका भी हो, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देख लीजिएगा। वीडियो को देखने के बाद लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। देखते हैं क्या क्या डाउट है। तो फर्स्ट डाउट देख लेते हैं, will password be changed every day. एक स्टूडेंट ने कमेंट किया था कि क्या पासवर्ड हमारा एवरी डे चेंज होगा या फिर पासवर्ड हमें मेल पर एवरी डे आएगा। तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। जो आपका पासवर्ड एक बार मिल गया है, पासवर्ड वही आपका रहेगा। हाँ, ये पासवर्ड आप खुद से वहाँ पर प्रोफाइल में एडिट का ऑप्शन I think दिया हुआ है, वहाँ पर चेंज पासवर्ड का ऑप्शन दिया हुआ है, आप जाकर खुद से अपना पासवर्ड वहाँ पर चेंज कर कर वहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। जैसा लाइक फेसबुक हो गया, जीमेल हो गया, तो वो आप खुद से पहले जो पासवर्ड कंपनी दिया है आप बाद में उसको चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर वहाँ पर तो खुद से क्रिएट करना होता है स्टार्टिंग में भी, लेकिन यहाँ से क्या किया गया है, डिपार्टमेंट की तरफ से पासवर्ड दिया गया है, आप इसको अपना पासवर्ड चेंज भी कर सकते हैं, यहाँ पर कोई इशू नहीं है। तो पासवर्ड आपको daily daily every day change mail नहीं आएगा, आपका वही पासवर्ड होगा, उसी पासवर्ड उसी ईमेल आईडी से आपको लॉगिन करना है और लॉगिन करके फिर आपका जो भी सब्जेक्ट है उस सब्जेक्ट में जाकर आपको स्टडी करना है, चाहे वीडियो वहाँ पर अपलोड होगा या नोट्स होगा, वो आप देख लीजिएगा। सेकेंड क्वेश्चन देख लेते हैं, ईमेल आईडी एंड पासवर्ड के रिगार्डिंग आ रहा है, किसी किसी स्टूडेंट का ओपन नहीं हो रहा है। तो कुछ स्टूडेंट गलती क्या कर रहे हैं कि वो ईमेल आईडी जो जीमेल आईडी उनका है, जीमेल जिससे एक आईडी से बना हुआ है, और उनका जो जीमेल पासवर्ड है वो वहाँ पर फिल कर रहे हैं, जिसके वजह से वो ओपन नहीं होगा। डिपार्टमेंट की तरफ से जब तक आपका पासवर्ड नहीं आएगा तब तक आप इसको एक्सेस नहीं कर सकते हैं, ओपन नहीं कर सकते हैं। तो ये गलती नहीं करना है, अपना जीमेल आईडी और अपना उस जीमेल आईडी का पासवर्ड ये वहाँ पर नहीं डालना है। डिपार्टमेंट एक पासवर्ड देगी, भेजेगा आपको उस ईमेल आईडी पर, जिस ईमेल आईडी पर भी पासवर्ड आएगा वो पासवर्ड, वो, वो ईमेल आईडी और वो पासवर्ड जो डिपार्टमेंट भेजा है आपको उसको लॉगिन करना है, वहाँ पर उसको फिल करके लॉगिन पर क्लिक करना है, जैसे लास्ट वीडियो में मैंने डिस्कस किया था वैसा आपको करना है। तो ईमेल आईडी पासवर्ड से रिगार्डिंग प्रॉब्लम, आपका अगर पासवर्ड नहीं आया है तो आपने अपने कॉलेज में कांटेक्ट कीजिए, वहाँ पर स्टूडेंट वेलफेयर डिपार्टमेंट है, कल्याण शाखा है, वहाँ पर अपना डिटेल भेजिए, वो फिर डिपार्टमेंट में उस डिटेल को भेजेगी जिससे फिर आपका पासवर्ड आएगा, और जिस मेल पर पासवर्ड आएगा वो ईमेल आईडी और पासवर्ड वहाँ पर फिल करना है। थर्ड क्वेश्चन देख लेते हैं, can we use mobile और स्मार्टफोन फॉर VCS? पूछा जा रहा है कि mobile और स्मार्ट स्मार्टफोन क्या हम लोग यूज़ कर सकते हैं, तो आप डेफिनेटली यूज़ कर सकते हैं। मैंने जो लेक्चर वो अपलोड किया है वो mobile से ही शूट करके mobile से ही लेकर अपलोड किया है, मैंने mobile में ही उसको ऑपरेट किया है, सारा फंक्शन mobile में ही करके आपको दिखाया है। आप डेफिनेटली कर सकते हैं, इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि आपको लैपटॉप आपके पास होना चाहिए, आप mobile में ही सारा कुछ देख सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं, वीडियो लेक्चर भी देख सकते हैं। जस्ट लाइक ये यूट्यूब है, आपको वहाँ पर लेक्चर अपलोड होगा, आपको वहाँ पर जाकर जो भी लेक्चर आपको पढ़ना है चैप्टर वाइज यहाँ पर बस बेनिफिट क्या है कि चैप्टर वाइज यहाँ पर डिवाइड किया हुआ है, सब्जेक्ट वाइज, सब्जेक्ट के बाद चैप्टर, चैप्टर के बाद फिर उसका टॉपिक अलग अलग डिवाइड किया हुआ है। उस टॉपिक से रिलेटेड जो भी वीडियो होगा वो एक जगह कलेक्ट होगा। किसी एक टीचर का आपको समझ में नहीं आया तो दूसरे का देख लीजिए, वहाँ पर आपका फैसिलिटी है। थर्ड देख लेते हैं, फोर्थ देख लेते हैं, Is laptop compulsory for VCS? क्या Laptop compulsory है? बहुत स्टूडेंट पूछ रहे थे कि क्या Laptop हमें लेना पड़ेगा, compulsory है। तो ऐसा कोई compulsory नहीं है, बट डिपार्टमेंट की तरफ से हर एक स्टूडेंट के पास Laptop होने का ये दिया गया है, नोटिफिकेशन आपको भी आया है। तो अगर आप ले लीजिएगा तो बेटर होगा, आपके एजुकेशन में आपको स्टडी करने में हेल्प मिलेगा, आप अच्छे से वहाँ पर एक्सेस कर सकते हैं, वीडियो भी अच्छे से आप देख सकते हैं। और भी इन फ्यूचर मान लीजिए आप कोई सॉफ्टवेयर पे आप वर्क करेंगे, कोई सॉफ्टवेयर पर आप काम कीजिएगा, जैसे सिविल में होता है, कैड वैड होता है, तो आप इस पर आप जब काम कीजिएगा तो आपके पास अगर सॉफ्ट Laptop होगा तो आपको थोड़ा सा हेल्प मिल जाएगा, आप उस पर ईजिली सॉफ्टवेयर को रन करा सकते हैं। Because बहुत सारा ऐसा सॉफ्टवेयर होता है डिज़ाइनिंग का जो mobile में नहीं चलेगा। लेकिन VCS के लिए आपको Laptop लेना compulsory नहीं है। आप जैसे यूट्यूब पे वीडियो देखते हैं VCS पे, वैसे mobile में आप देख सकते हैं। इसके लिए Laptop पे देखना compulsory नहीं है, आप mobile में एक्सेस करके mobile से अपना आईडी पासवर्ड डालकर वहाँ पर वीडियो आप या वीडियो नोट्स जो भी आपको देखना है आप एक्सेस कर सकते हैं, आप पढ़ सकते हैं, वहाँ पर कोई compulsory नहीं है। फिफ्थ देख लेते हैं, each student has different password. क्या सभी का पासवर्ड अलग अलग होगा? तो डेफिनेटली डिपार्टमेंट अलग अलग पासवर्ड अलग अलग सबको भेज रही है, सबका अलग अलग पासवर्ड है और वो पासवर्ड आपको अपने पास ही रखना है, किसी के साथ शेयर नहीं करना है किसी स्टूडेंट के साथ, because आपका पासवर्ड है, आप उसमें क्या पढ़ रहे हैं वो आपको देखना है। हाँ, कोई अगर फ्रेंड है तो आप हेल्प कर सकते हैं, अदरवाइज़ वो पासवर्ड आप ही को अपने पास रखना है। जैसे आप फेसबुक का पासवर्ड किसी को नहीं देते हैं, जीमेल अकाउंट का नहीं देते हैं, सेम ये पासवर्ड है, ये किसी और को शेयर नहीं करना है। तो अपना पासवर्ड अपने पास रखना है और अगर पासवर्ड आप चेंज करना चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं, यहाँ पर कोई इशू नहीं है। सिक्स देख लेते हैं, लाइव क्लासेस। एक ने लाइव क्लासेस से रिलेटेड कमेंट किया था, क्या यहाँ पर लाइव क्लासेस मिलेगी? तो अभी तक तो मुझे वहाँ पर दिखा नहीं है, क्योंकि सारा वीडियो अपलोडेड फॉर्म में नज़र आ रहा है, वहाँ पर कोई कैमरा का फैसिलिटी नहीं दिया गया है कि लैब लाइव क्लासेस वहाँ पर पढ़ाया जाए। एक और अलग से हो सकता है सॉफ्टवेयर का को अरेंज किया जा रहा है, तो हो सकता है कि अगर वो सॉफ्टवेयर आ जाए तो लाइव क्लासेस का फैसिलिटी मिले। फिलहाल VCS पे I think live classes का, जहाँ तक मुझे पता है, लाइव क्लासेस का फैसिलिटी नहीं है, यहाँ पर कोई ऑप्शन नहीं दिया गया है कि लाइव क्लासेस आप कैमरा के रिकॉर्डिंग से लाइव आप ले सकें। तो यहाँ पर रिकॉर्डेड फॉर्म में आपको मिलेगा, आप वहाँ पर कुछ डाउट होगा तो I think वहाँ पर ऑप्शन देगा, आप पूछ सकते हैं, या फिर पर्सनली अगर उस टीचर को आप जानते हैं तो आप पूछ सकते हैं। क्वेश्चन सेवन देख लेते हैं, can we change password? Password change कर सकते हैं, तो ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया, पासवर्ड आप इसमें चेंज कर सकते हैं, कोई इशू यहाँ पर नहीं है। पासवर्ड आप वहाँ पर चेंज पासवर्ड का ऑप्शन जैसे हर एक सॉफ्टवेयर में देता है, हर एक एप्लीकेशन में देता है, फेसबुक हो गया, जीमेल हो गया, जैसे देता है, वहाँ पर आप पासवर्ड जाकर चेंज कर सकते हैं।
लास्ट देख लेते हैं question, can we edit our profile. Profile को क्या आप चेंज कर सकते हैं? डेफिनेटली आप कर, चेंज कर सकते हैं। आपका नाम में अगर कोई मिस्टेक हो गया है डिपार्टमेंट से वहाँ पर फिल करने में, या डेट ऑफ बर्थ में मिस्टेक हो गया है, या mobile नंबर में कोई प्रॉब्लम हुआ है, तो आप वहाँ पर डेफिनेटली चेंज कर सकते हैं। वहाँ पर अपना जो भी आपका डिटेल है वो अपने अकॉर्डिंग जो राइट डिटेल है आपका है वहाँ पर आप फिल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वहाँ पर नहीं है। तो ये मेन मेन क्वेश्चन जो अब तक आया था, सबसे ज़्यादा यहाँ पर क्वेश्चन mobile से रिलेटेड पूछा गया था कि क्या mobile से हम लोग काम कर सकते हैं, तो आप डेफिनेटली कर सकते हैं। Laptop यहाँ पर compulsory नहीं है। Laptop आपके अदर एप्लीकेशन के लिए, पढ़ने के लिए जो भी आपके सिलेबस में है उसके लिए वहाँ पर ज़रूरत होगा, क्योंकि आपको ऑनलाइन क्लासेस करना है तो बहुत सारे सॉफ्टवेयर हो सकता है रन करा, कराना पड़े। फिलहाल अभी VCS के लिए हमें ज़रूरत नहीं है कि आपको compulsory है लेना, आप जब तक नहीं आपके पास है आप mobile से भी पढ़ सकते हैं। और इससे रिलेटेड तो I think कोई डाउट नहीं था, जो भी डाउट था मैंने डिस्कस कर लिया है। हाँ, एक क्वेश्चन और मुझे याद आ रहा है, एक एक स्टूडेंट ने ही मैसेज किया था कि ये VCS जो है वो इंस्टॉल कहाँ से करना है, या Laptop में या mobile में कहाँ उन्हें इंस्टॉल कैसे करना है। तो इसे इंस्टॉल नहीं करना है, इसे कोई भी ब्राउज़र यूज़ करके आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। जो लेक्चर मैंने लास्ट अपलोड किया था वहाँ पर उसका लिंक दिया हुआ था, DST स्टूडेंट करके I think था, डॉट कोड कोड बकेट करके था ऐसा कुछ। तो वो लिंक आपको उस ब्राउज़र में जाकर पेस्ट करना है या उस पर क्लिक कीजिएगा तो ऑटोमेटिक ब्राउज़र में चले जाइएगा। चाहे आप mobile यूज़ कर रहे हैं या Laptop यूज़ कर रहे हैं, उसी लिंक से आपको काम करना है। इसका अलग से कोई प्ले स्टोर में कोई एप्लीकेशन नहीं है कि आप गए वहाँ पर, जैसे आप डाउनलोड करते हैं व्हाट्सएप डाउनलोड करते हैं, जाकर व्हाट्सएप सर्च किया डाउनलोड कर लिए, तो उस टाइप से अभी तक फ़िलहाल इसका कोई सॉफ्टवेयर नहीं बना हुआ है। अभी आपको उस लिंक से ही काम करना होगा। उस लिंक पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपका लॉगिन आईडी और पासवर्ड वहाँ पर मांगेगा। वहाँ पर दोनों को फिल करने के बाद दोनों पर आप क्लिक कीजिएगा, लॉगिन पर क्लिक कीजिएगा तो आपका वहाँ पर एक्सेस हो जाएगा। तो इसका कोई भी अभी सॉफ्टवेयर आपको नहीं बना हुआ है कि ये Laptop में आप इंस्टॉल कर लीजिए, उसको ओपन कर लेते हैं, जैसे एम एस ऑफिस आप इंस्टॉल करके बाद में उसको एक्सेस करते हैं, तो ऐसा अभी फ़िलहाल कुछ भी नहीं है। आपको उस लिंक पर क्लिक करना है। जो भी ब्राउज़र आपके mobile में होंगे, चाहे क्रोम हो गया या इंटरनेट एक्सप्लोरर हो गया या फिर ओपेरा मिनी हो गया, जो भी आप ब्राउज़र यूज़ करते हैं उस ब्राउज़र की हेल्प से आप इसको पढ़ सकते हैं। यहाँ पर कोई भी आपको एप्लीकेशन अभी तक अलग से नहीं दिया गया है कि आप इसको इंस्टॉल करना है, कोई भी इसको इंस्टॉल नहीं करना है, आप उस लिंक से आप उसको आगे पढ़ सकते हैं। इससे रिलेटेड और भी अगर कोई डाउट आपके मन में क्रिएट होता है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, अगर होगा उसका सॉल्यूशन तो मैं ज़रूर आपको हेल्प करूँगा। वीडियो को देखने के लिए thank you so much. Video से रिलेटेड जो भी डाउट होगा आप टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करके वहाँ पर Engineersaadhar ग्रुप ज्वाइन करके वहाँ पर भी पूछ सकते हैं, या फेसबुक पर भी Engineers Aadhar का पेज बना हुआ है, वहाँ पर भी आप मैसेज का ऑप्शन दिया गया है, मैसेज करके आप पूछ सकते हैं। वीडियो को देखने के बाद लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.